दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं OEI vs GOR के बीच होने वाले कार्टेक्सो सीरीज के पहले टी टेन मैच के बारे में। तो आपको ध्यान से पूरा वीडियो वॉच करना है, क्योंकि मैं गारंटी देता हूं अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा वॉच कर लोगे ना तो आपको बिल्कुल भी इशू नहीं आएगी, कहीं पर ना तो जाने की ज़रूरत पड़ेगी और आप लोग जो है ना ऑटोमेटिकली एक बेस्ट टीम रेडी कर पाओगे, ठीक है। तो ध्यान से वीडियो को देखना। एक छोटा सा हिंट मैं आपको दे रहा हूँ कि ये मैच कैसा है आपके लिए इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से, ठीक है। देखो दोस्तों, आई खान नाम से एक प्लेयर है, सिलेक्शन कितना है इसका बारह परसेंट। अब ये बंदा हमारा कैप्टन रहेगा। अब बारह परसेंट लोगों ने जिसको ले रखा हो उसको मैं कैप्टन क्यों बनाऊंगा, कुछ तो खास होगा ना। तो सीरियसली बता दूं, बंदा ओपन करेगा, दो ओवर बॉलिंग करेगा, टीम की तरफ से सबसे बेस्ट प्लेयर है, बैटिंग में भी बॉलिंग में भी। सिलेक्शन कितना है बारह परसेंट। और ये एकमात्र बंदा नहीं है, बहुत सारे ऐसे प्लेयर है जो बहुत क्लासिक प्लेयर है लेकिन सिलेक्शन बहुत ज़्यादा डाउन है, ठीक है। अभी आपको सारा डेटा पता लग जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटा सा आ, काम कहना चाहूँगा और वो सिंपल सा है। अगर आप लोग नए हो, पहली बार आए हो इस चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि आगे बहुत सारे मैचेस होंगे तो उनकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी। प्लस में इस वीडियो में आपके लिए बारह हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे है, और वो गिव अवे किन के लिए, यहाँ पर मैंने नोट भी कर रखा है, give away only for channel subscriber, ठीक है। तो आप लोग बारह हज़ार रुपये फ्री में भी विन कर पाओगे, आगे की जो वीडियोज़ रहेगी वो भी आपको मिल जाएगी। बहुत सारे बेनिफिट है, अगर नहीं किया है तो कर लो, नहीं करना चाहते हो तो वो आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। उसके अलावा इस मैच की जो फाइनल टीम आपको मिलेगी वो आपको मेरे telegram चैनल पे मिलने वाली है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रिसेंटली जो हमारे मैचेस चल रहे बहुत क्लासिक चल रहे हैं, अगर आप लोग जाके भी देखोगे ना, यहाँ पर मैं नहीं दिखा सकता हूँ, तो ढाई लाख से ज़्यादा की जी एल विनिंग, ठीक है। देखो यहाँ पर मैं बोल भी नहीं सकता हूँ क्योंकि ये बोलना भी मेरे लिए नुकसान जो है उठा सकता है, ठीक है। बाकी देखो ये telegram चैनल है, फाइनल टीम के लिए, फाइनल बैटिंग ऑर्डर के लिए ये आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। नहीं करना चाहते हो तो डिपेंड आपके ऊपर है। बाकी मैं कहूँगा ज़रूर कि इस मैच में आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करना पड़ेगा अगर आप लोग इस मैच का फ़ायदा उठाना चाहते हो तो, ठीक है। तो गाइज़ पहला मैच होगा ये। एक चीज़ मैं आपको आपको बता दूँ कि ये जो मैच होगा, ठीक है, मतलब ए, एक सीरीज़ थी दो हज़ार इक्कीस के अंदर अप्रैल में हुई थी, टी टेन पोर्तुगल सीरीज़, ठीक है। एक सीरीज़ थी दो हज़ार बीस में हुई थी, और दोस्तों वो जो सीरीज़ थी, ठीक है, वो थी कार्टेक्सो सीरीज़, ठीक है। अब दोनों सीरीज़ों के प्लेयर जो थे ना वो मिक्स होके कार्टेक्सो पोर्तुगल सीरीज़ नाम से ये सीरीज स्टार्ट हुई है, ठीक है। दो सीरीजों की टीमें और दो सीरीजों के प्लेयर इस वाली सीरीज में खेलने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस देखो वेन्यू जो रहेगा वो कार्टेक्सो क्रिकेट ग्राउंड है, जहां पर लास्ट मैच खेला गया था पच्चीस सितंबर को फाइनल मैच, ठीक है, दो हज़ार बीस में, और आठ बजकर तीस मिनट पे वो मैच स्टार्ट हुआ था। मैच था माल्मो सीसी वर्सेस अलवाडे सीसी के बीच, जो दस विकेट से मालमो सीसी ने विन किया था। अलवाडे सीसी 45 रन पे ऑल आउट हो गई थी और इन्होंने सैंतालीस रन बना के पाँच ओवर में गेम को फाइनल मैच को विन कर लिया था। तो यहाँ से एक चीज़ आपको देखने को मिल रही है कि जो पिच है वो बॉलिंग पिच है, ठीक है, बॉलर्स को ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और इस टीम में जो प्लेयर्स है दोनों टीम में वो भी बॉलर्स काफ़ी तगड़े हैं। तो नॉर्मली मैं कहूँ तो अकॉर्डिंग टू सोर्सेज एक बॉलिंग पिच है, ठीक है। उसके अलावा वेदर बिल्कुल क्लियर है, बारिश के कोई चांस है नहीं। लाइव मैच फैन कोड पे और ई सी एन के वाई टी यानी यूट्यूब चैनल पे आप लोग देख सकते हो। फर्स्ट मैच रहेगा ये 2021 का। गाइज मैं आपको बता देता हूँ OEI की जो टीम है कार्टेक्सो सीरीज जो हुई थी ना 2020 में, उसमें सेकंड सेमीफाइनल मैच ये हार गई थी, ठीक है। और उसके अलावा जो ब्रॉन्ज फाइनल होता है, आपको ब्रॉन्ज फाइनल का तो पता ही होगा ही कि जो भी सेमीफाइनल मैचेस खेलती है टीमें, जो हार जाती है उनको ब्रॉन्ज फाइनल खिलाया जाता है टी टेन में। तो उस ब्रॉन्ज फाइनल में भी ये टीम हार गई थी। अब इस मैच में ये फ्रेश स्टार्ट करना चाहेंगे विनिंग के साथ, ठीक है। आ, मैंने ये बता दिया आपको। सुमन घिमिरे इस टीम की तरफ से खेले थे और हाईएस्ट स्कोरर रहे थे, ठीक है। GOR की तरफ से सुमन घिमिरे हाईएस्ट स्कोरर रहे थे। और जैसा मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया, इमरान खान जैसे काफ़ी ऐसे प्लेयर है जो बहुत क्लासिक है, लेकिन सिलेक्शन उनका काफ़ी कम है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो घिमिरे का केवल सिलेक्शन बीस परसेंट है, ठीक है, जो कि लास्ट टी टेन सीरीज में हाईएस्ट स्कोरर रहा था पूरे टी टेन सीरीज के अंदर, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों ओपन भी करेगा, विकेट कीपिंग भी करेगा, सिलेक्शन भी कम है, स्मॉल लीग Grand League दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। GOR की प्लेइंग इलेवन की मैं बात करूँ जो बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है और इनका स्टेट्स उन प्लेयरों के सामने है। सुमन घिमिरे सिलेक्शन भी कम है, प्लेयर कितना क्लासिक है, चौदह मैच में दो सौ अड़सठ रन है, ठीक है। एज ए विकेट कीपर के तौर पे ये खेलेगा, सिलेक्शन भी कम है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। इनके साथ ओपन करेंगे इमरान खान, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देख रहे हो इमरान खान सेकंड, ठीक है। तो सेकंड तो मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, इमरान खान ये वही प्लेयर है। अब आप देख सकते हो यहाँ पर टीम का बेस्ट ऑलराउंडर है, सात मैच में सात विकेट है और 150 रन है और हाईएस्ट स्कोर 68 रन का है। तो इस प्लेयर को क्या आप लोग बेवकूफ़ी करोगे ड्रॉप करने की, नहीं करनी है, ठीक है। उसके बाद वन डाउन आएंगे राहुल हुड्डा। राहुल हुड्डा का सिलेक्शन कितना है मैं आपको दिखा देता हूँ, केवल और केवल दो परसेंट, ठीक है। अब राहुल हुड्डा का ई सी एन के अंदर तो रिकॉर्ड बहुत बेकार है, ठीक है। दो मैच में शायद नौ रन है इनके ई सी एन की जो टी टेन सीरीज आई थी, ठीक है। लेकिन अभी आपको बता दूं वो सीरीज थी दो हज़ार बीस की, रिसेंटली जो टी ट्वेंटी मैचेस चल रहे हैं, ठीक है। राहुल हुड्डा के मैं आपको बता दूं आठ मैच में दो सौ पचपन रन है टी ट्वेंटी मैच में और वन डाउन बैटिंग करने आएगा। लास्ट जो मैच था, देखो लास्ट जो मैच खेला उसके बाद ये टी टेन का कल का पहला मैच खेलने वाली है टीम, ठीक है। तो राहुल हुड्डा का लास्ट मैच 84 रन की इनिंग राहुल हुड्डा ने खेली है, यानी एक बहुत अच्छी टच में। सिलेक्शन कितना इनका, केवल और केवल दो परसेंट, ठीक है। उसके बाद अबसार आलम आएंगे, जो कि मैं कहूँगा केवल जीएल में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चौदह मैच में इनके 45 रन है और तीन विकेट है, तो नॉर्मली कहें तो ड्रॉप करने लायक प्लेयर है, ठीक है। मधुकर थापा चौदह मैच में इकतीस रन और बारह विकेट, ठीक है। बहुत क्लासिक प्लेयर है, बहुत शानदार प्लेयर है, ठीक है।
मंजीत सिंह टीम का स्पिनर है, ये मेन बॉलर तो मैं नहीं कहूँगा, बट स्पिन के अगर मामले में मैं बात करूँ तो ये मेन स्पिनर है, ठीक है। तो मंजीत सिंह के 14 मैच में बॉलिंग काफ़ी क्लासिक है, लेकिन इसको विकेट नहीं मिलते हैं, सबसे बड़ी दिक्कत इसकी यही है। राहुल भारद्वाज जो कि डेथ का बॉलर है, और मैं आपको बता दूं इस टीम का नॉर्मली देखोगे तो क्लासिक बॉलरों की कैटेगरी में आता है, जो डेथ में बॉलिंग करेगा और डेथ में विकेट टेकर बॉलर में आता है। ये 14 मैच में इनके 13 विकेट है, ठीक है। श्रीपल मत्ता भी डेथ में आएंगे, दोनों बंदे जो है डेथ में आने वाले हैं। ये 14 मैच में इनके 9 विकेट है, 18 रन है। अरसलान नसीम जो कि आ, मैं कहूँगा कि अगर टीम में ना भी खेले तो दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऐसा ही है केवल एज ए नॉर्मल प्लेयर इसको खिलाया जाता है, ठीक है। ना बैटिंग आती है ना बॉलिंग में इनको मौका मिलता है, ठीक है। बाकी 14 मैच में 15 रन 1 विकेट। परवीन सिंह सिलेक्शन इसका बहुत डाउन है, बहुत ही ज़्यादा डाउन है, और यहाँ पर मैं दिखा भी देता हूँ आपको, ये रहा परवीन सिंह जूनियर, ठीक है। अब आप देख सकते हो 7 मैच के अंदर 115 रन, 7 मैच में 115 रन। बैटिंग में ये प्रमोट हो सकते हैं। मैंने डाउन इसलिए लिखा है क्योंकि जो ऊपर के प्लेयर है वो बहुत क्लासिक है, ठीक है, इसलिए मैंने इनको डाउन लिखा है, ठीक है। बाकी देखो प्रमोट हो सकते हैं, 7 मैच में 115 रन है और 5 विकेट है, ठीक है। रिंकू सिंह है, उनके बाद ये लाइन प्लेइंग इलेवन है, ठीक है। रिंकू सिंह के ला के 2 मैच में 1 विकेट है, लेकिन मेनली कहानी क्या है, ये 2 ओवर बॉलिंग करवाता है। ये इनकी प्लेइंग इलेवन है जो बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। ओपनर बॉलर में इमरान खान का ओपन आना लगभग श्योर है। अब एक बंदा और आएगा, अब यहाँ पर मुझे श्योरिटी नहीं लग रही कि कौन आएगा, क्योंकि 2-3 प्लेयर है, मधुकर थापा है, राहुल भारद्वाज है, श्रीपल मत्ता है, कोई भी आ सकता है, रिंकू सिंह है। तो जिसका मुझे नहीं पता है उसका मैं आपको नहीं बोलूँगा। डेथ बॉलर्स की बात आती है तो श्रीपल मित्ता मत्ता और आर भारद्वाज ये डेथ में आएंगे। स्पिन में मंजीत सिंह मैंने आपको बता दिया। बेंच प्लेयर के स्टेट्स की बात करूँ तो फैजल रहीम के 2 मैच में 2 रन 0 विकेट। ये जितने भी प्लेयर बेंच में है ना, सही तरीके से बेंच में है, क्योंकि अगर अच्छे होते तो ये प्लेइंग इलेवन में होते, ठीक है। इनको आप खुद देखिए, अगर एक प्लेयर कुछ अच्छा प्लेयर है यहाँ पर तो वो जगरूप सिंह है, जो अच्छी खासी बॉलिंग करवा सकता है, 6 मैच में 3 विकेट है। बाकी जितने भी प्लेयर है बेंच के लायक है, इसीलिए बेंच में ये बैठे पड़े हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों ये बात हो गई केवल GOR टीम की। अब हम OEI के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले 12,000 का फ्री गिव अवे आपको जैसा मैंने बोला है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो गाइस देखो आपको करना क्या है, आप जो वीडियो देख रहे हो उसके डिस्क्रिप्शन में आपको 2 चैनल के लिंक मिलेंगे। ये एक अपना मेन चैनल है जहाँ पर ज्वाइन होना ही होना है, ठीक है। दूसरा अपना सेकंड चैनल है जिसका नाम है क्रिक विंस, ठीक है। इस पे ऑलरेडी 50,000 से ज़्यादा मेंबर जुड़े हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको 2000 का फ्री गिव अवे इस मैच के लिए मिलेगा, केवल इस मैच के लिए 2000 का गिव अवे, 10,000 का और गिव अवे। और मैं आपको बता दूं इस चैनल पे गिव अवे की बारिश होती है, जो बंदे जुड़े हुए उनको पता है, जो नहीं जुड़े तो मैं आपको सिंपल सा सजेशन यही दूंगा कि इस मैच में जो 2000 का गिव अवे वो यहाँ पर है, प्लस में जो मैच की Grand League की टीम आएगी वो भी यहाँ पर आएगी। तो ज्वाइन कर लेना जिन भाइयों ने ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको मिल जाएगा, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ भी है grand league plus giveaway channel, ठीक है। 10,000 के जो गिव अवे है वो थोड़ा सा बड़ा गिव अवे वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ऐसे टाइम पे जब तक आप पूरा वीडियो ध्यान से देखोगे, ठीक है। बस कंडीशन सिंपल सी है, मेरी कंडीशन एक सिंपल सी होती है, वो ये होती है कि चैनल को आपने सब्सक्राइब किया या नहीं।
देखो क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे और अगर आप विनर भी रहते हो तो मेरी साइड से आपको कोई भी प्राइज नहीं मिलेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर हम बात करें OEI, जिसको मैं ओयरस प्लेइंग इलेवन, ओयरस की टीम भी कह सकता हूँ, इनकी प्लेइंग इलेवन में कुलदीप वही जो ओपन करेंगे एज ए विकेट कीपर के तौर पे खेलेंगे। सात मैच में दोस्तों इनके 146 रन है, हाईएस्ट स्कोर इनका 46 है, जो कि इनका लास्ट मैच के अकॉर्डिंग मैंने आपको बोला है। ओपन करेंगे या तो प्रिंस मराठा के साथ या अमनदीप सिंह के साथ। अमनदीप सिंह का जो सिलेक्शन है मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ एक बार। अमनदीप सिंह ये रहा, ठीक है, OEI का ये प्लेयर है जो कि as a wicket keeper section में आपको दिया गया है। आ, बहुत तगड़ा प्लेयर है, कभी भी बड़ी इनिंग खेल सकता है। देखो प्रिंस मराठा क्या है, मतलब खेलता है जब ओपन करता है, ठीक है। अमनदीप सिंह ओपन भी करता है, डाउन भी आता है, तो दोनों होता है। लेकिन मराठा का जो फॉर्म है वो बहुत बेकार चल रहा है, ठीक है, टी ट्वेंटी सीरीज में भी और टी टेन में भी इसका कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, इसीलिए मैंने अमनदीप सिंह को भी मेंशन किया है। तो मराठा के दो मैच में तीन रन है, अमनदीप सिंह के दस मैच में 130 रन है और बॉलिंग भी करवाता है, ठीक है। उसके बाद कोर्नान ग्रीनशील्ड है, जो मैं कह सकता हूँ इस टीम का सबसे क्लासिक प्लेयर है। तो इनके सात मैच में दो सौ बयालीस रन है और तीन विकेट है। सात मैच में दो सौ बयालीस रन किसी भी प्लेयर के नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। वाइस कैप्टन है अपना, ठीक है। हाईएस्ट स्कोर 79 रन है। क्रुत पटेल सात मैच में 21 रन पाँच विकेट। अब इनके रनों पे और बॉलिंग विकेटों पे मत जाना, ये प्लेयर टॉप हिटर है, कभी भी प्रमोट हो सकता है। ये टी टेन का स्टेट्स है, ठीक है, सॉरी टी ट्वेंटी का, और वो भी किन टी ट्वेंटी का जो इन्होंने लास्ट मैच खेले, लास्ट के सात मैच का स्टेट्स है ये, ठीक है। ओवरऑल स्टेट्स नहीं है, ओवरऑल बहुत तगड़ा प्लेयर है, ब्लैक सा बंदा है ये, मोटा ताज़ा बंदा है, ठीक है। और डेथ में बॉलिंग करेगा, स्पिनर इसको कहा जाता है, लेकिन इसकी स्पिन जब आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि ये एक फास्ट बॉलर्स की कैटेगरी में आना चाहिए हमारे हिसाब से, लेकिन ये टी टेन है, यहाँ पर स्पिनर इसको दिया गया है, मेंशन किया गया है, ठीक है। तो क्रुत पटेल मैन बॉलर है, टॉप हिटर है, प्रमोट हो सकता है कभी भी, डेथ में बॉलिंग करेगा और दो और बॉलिंग करेगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। एफ हुसैन है, ये एकमात्र ऐसा बंदा है जो आपको दिक्कत कर सकता है, क्योंकि ये क्या है ना, सिलेक्शन इसका बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन कभी इसको ओवर नहीं दिया जाता है, ठीक है, कभी एक ओवर दिया जाता है और कभी ये एक ही ओवर में तीन तीन विकेट ले लेता है, तो मत्था पच्ची वाला काम है इसका, ठीक है। तो सिलेक्शन इसका काफ़ी हाई है, बट मैं आपको कहूँगा जीएल में ड्रॉप करने का सिंपल सा रिस्क ले लेना, क्योंकि ये टी टेन फॉर्मेट है, ठीक है, यहाँ पर सिलेक्शन नहीं बल्कि प्लेयर चलते हैं, ठीक है। उसके बाद रंजीत नारायण, सॉरी जे बालाकृष्णा है, जिसके टी टेन में तो सात मैच में बासठ रन है, ठीक है, बॉलिंग करवाता है बट विकेट लेस रहे टी टेन के मैचेस के अंदर। लेकिन अभी रिसेंटली जो टी ट्वेंटी मैचेस इन्होंने खेले उसमें दस मैच में इनके दो सौ से ज़्यादा रन है और एक विकेट है, तो रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है इनकी भी। रंजीत नारायण सात मैच में 43 रन और दो विकेट। पी बुकी मज़ा डेथ का बॉलर और स्पेशली बहुत ही क्लासिक बॉलर है, सात मैच में आठ रन और आठ विकेट, ठीक है।
उसके बाद सैयदुर रहमान है, नौ मैच में इनके दस विकेट है, सिलेक्शन इनका कम नहीं है लेकिन प्लेयर ये क्लासिक है, ठीक है। सलमान अहमद के सात मैच में चार विकेट है। ओपनर बॉलर में सी ग्रीन शील्ड का ओपन आना लगभग श्योर है और ओपन या तो एस रहमान के साथ आ सकते हैं या किसी एक अदर जो भी है, मतलब मतलब ग्रीन शील्ड का तो कंफर्म है, लेकिन एक जो प्लेयर है या तो देखो सही एस रहमान मुझे लग रहा है या फिर कोई एक अनोदर भी आ सकता है, ठीक है। डेथ की बात करूँ तो, तो क्रुत पटेल और पॉल बुकी मज़ा डेथ में आएंगे, ठीक है। स्पिन बॉलर इनके पास क्रुत पटेल है, मैंने आपको बता दिया है कि अच्छी खासी इनको स्पिन नहीं आती है, आप मैच में लाइव देख लेना जब मैच स्टार्ट हो, ठीक है। बेंच प्लेयर स्टेट्स की बात करता हूँ तो पी जोनजट है, दस मैच में बासठ रन है इनके। देखो ये आप लोग खुद देख लीजिए, ठीक है। मैं यहाँ से एक प्लेयर बढ़िया है वो है कुमार रोहित या रोहित कुमार जो भी, ठीक है, एक ही बंदा है ये। आठ मैच में पचास रन दो विकेट, बैटिंग भी कर आ, मतलब मान लीजिए खेलेगा तो ओपन भी कर सकता है, प्लस में बॉलिंग भी करवाता है, ठीक है। ये स्टेट्स हो गया। अब ये मैच का पूरा ऐसा डाटा हो गया जिससे आपको जो भी प्लेयर ड्रीम इलेवन में देख रहे हो ना, ये एम शफीकुल इस्लाम ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसका स्टेट्स मतलब ढूंढा था बट मिला नहीं है, ठीक है। मैंने इसका स्टेट ढूंढा था लेकिन मिला नहीं है, और मिल जाएगा तो भाई बेफिक्र रहो क्योंकि telegram Chanel जिंदाबाद है, यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली डाटा तो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो टेलीग्राम से ज्वाइन होना ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि final team, final batting order, new player का स्टेट्स, ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ से हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की, तो ऑलरेडी देखो मैं आपको सिंपल सा यही कहूँगा कि मेरा जो इन्वेस्टमेंट है ना इस मैच में वो थोड़ा सा हाई रहेगा, मैं अपनी बता रहा हूँ। अब आप देखो जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, ठीक है, आप खुद भी समझदार हो, मैच का पूरा मैंने ऐसा डेटा आपको बताया है कि आप लोग खुद भी अपने हिसाब से टीम रेडी कर सकते हो, ठीक है। तो यार देखो मैं ये भी नहीं कह सकता हूँ कि आप हाई इन्वेस्ट करो, क्योंकि अगर मान लीजिए मैंने कह दिया, ठीक है, और फिर टीम बेकार चली गई तो सीधा सा पूरा रोल मेरे ऊपर आ जाएगा, ठीक है। बाकी मैं अब आ, मेरी अगर अपनी बात करूँ ना तो मेरा इन्वेस्टमेंट हाई रहेगा, बस मैं इतना सा ज़रूर कहूँगा, ठीक है। तो ये मैच का डेटा हो गया। अब आप एक काम करो, टीम आपके हिसाब से बनाओ, ठीक है। मेरी टीम जो रहेगी ना, मेरी आ, मतलब इस वाले मैच में मैं टीम तो बनाऊंगा ही ना, ऐसा नहीं, ऐसा थोड़ी है कि भाई इन्वेस्टमेंट कर दिया टीम नहीं बनाई। तो मैं अभी टीम दिखा रहा हूँ, अभी मैं अगर टीम दिखा दूंगा ना तो जिस प्लेयर को मैं ट्रम्प मान रहा हूँ उसका सिलेक्शन बढ़ जाएगा। अब जैसे मैंने आई खान का आपको बोला, अभी कितना इसका सिलेक्शन बारह परसेंट, ठीक है, कैप्टनसी में एक परसेंट दो परसेंट होगा। अभी देखना जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा इसका सिलेक्शन हाई हो जाएगा। और मैं बहुत सारे ट्रम्प प्लेयर बैठा है मतलब सोच के बैठा हूँ, ठीक है। तो अभी मैं आपको टीम दिखा दूंगा तो सारा गेम बिगड़ जाएगा, ठीक है। मैं वीडियो भी नहीं बना रहा था इस मैच की, लेकिन बहुत लोगों को पता नहीं होता है प्लेयर स्टेट्स बहुत काम के होते हैं उनके लिए, इसलिए मैंने बना दिया, ठीक है। तो मेरी जो टीम होगी वो आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगी, मैं क्लियर बता देता हूँ आपको, ठीक है। ज्वाइन करना चाहते हो कर सकते हो, नहीं करना चाहते हो आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। अब यहाँ से दस हज़ार की गिव अवे की मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है। सिंपल सा गिव अवे, कंडीशन अगेन याद दिला दूँ, केवल चैनल को सब्सक्राइब करना, बाकी कुछ भी आपको नहीं करना है, ठीक है। तो गिव अवे क्या है गाइस, देखो अमाउंट जो है थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा मैंने डिफिकल्ट पूछा है, लेकिन आपको डिफ़िकल्टी नहीं होगी, मैं आपको बता देता हूँ।
आपको comment करना है जो वीडियो आप लोग देख रहे हो उस पर, हेज IKM फैमिली, ठीक है, क्रिस ग्रीनशील्ड प्लस पी बुकी मज़ा, इन दोनों, ये दोनों प्लेयर मिलके कितने पॉइंट देंगे। जैसे मान लो इसने 10 पॉइंट दिए, बता रहा हूँ एग्जांपल के लिए, ठीक है, इसने 15 पॉइंट दिए तो टोटल कितने पॉइंट हो गए, ये 25, ठीक है। और इसी तरीके से क्रुत पटेल वर्सेस प्लस के गोहिलिया, मान लीजिए इसने 15 दिए, इसने इस तरीके से, ठीक है, इसने भी 15 दिए तो 30, तो 25 30 इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है ना, तो एक क्वेश्चन मतलब एक comment में तो शायद आप लोग नहीं कर पाओगे, इसीलिए मैं आपको कह सकता हूँ कि आप लोग इसमें आ, मतलब गिव अवे में 5 comment अलाउ है, आप मतलब 5 बार आपकी किस्मत को आप लोग ट्राई कर सकते हो। अमाउंट कितना है, 10,000 का। विनर कितने होंगे, केवल 2 विनर, जो भी सही पहले आंसर दे देंगे, ठीक है। पाँच पाँच हज़ार रुपये फ्री में मिलने वाले। और आगे बहुत सारे गिव अवेज आएंगे, तो ये गिव अवे मैंने आपको बता दिया। पार्टिसिपेट करने का सिंपल सा रूल है, केवल चैनल को सब्सक्राइब करना, बाकी कोई रूल आपके लिए नहीं है, ठीक है। उम्मीद है ये वीडियो से आपको डाटा मतलब ऐसा पसंद आया होगा कि आप लोग अपने हिसाब से टीम रेडी कर पाओगे। बाकी मैं अपनी टीम अभी यहाँ पर नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर दिखाना मेरे लिए भी नुकसानदेह होगा और आपके लिए भी हो सकता है, ठीक है। इसीलिए फाइनल टीम के लिए telegram Chanel को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। मिलते हैं मैच के टाइम पे telegram Chanel में।